कि नमस्कार मित्रों कि यूटूब चैनल अनराग एकडमी एसकेसर में आप सभी का स्वागत है मित्रों मैं आज परियावरण की टापिक लेके चल रहा हूं तो आप सभी लोगों पर बतादू कि सबसे पहले मैं देखूंगा परियावरण परियावरण की पधिवासा और परियावरण से बनने वाले सभी महत्रपूर्ण जो कि यूपी टेट शूपर टेट ग्रूप डी एससरी आध एक्जामों में पूछे जाते हैं इस्पेसली आप वीडियो यूपी टेट और सूपर टेट के लिए बनाया जा रहा है मित्रो परियावरण से जितने भी क्यूश्चन बनने वाले हैं सभी क्यूश्चनों को आज हम देखेंगे तो पहले हम परियावरण की बात कर लेते हैं तो परियावरण दो सब्दों से मिलकर बना है परी और आवरण परीधन आवरण परी का अर्थ होता है चारों और आव प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली सभी जैविक तथा आजैविक बस्तुओं को चारो ओल से घेरे रहता है तो परी का अर्थ हुगा प्राकृतिक रूप से प्रिया जाने वाली जैविक तथा आजैविक बस्तुओं को छारो ओल से घेरे रहता है। उनमें सभी जयविक तथा आयविक कारकों को सम्रैंड किया जाता है जो प्रकृत में एक दूसरे को प्रभावित करते । उसे ही हम पर्या वरन कहते हैं तो बात कर लेते हैं आगे हम पर्या वरन की परिभास्ता आपने देख लिया अब यहां पर कोछी डाइग्राम दिये गये हैं इतनों इससे हमें यह जानकारी मिलती है कि पर्यावरण में उपस्थित, जीव, जन्त, वनस्पतियां, आदि, जो सभी प्रकार के प्यड़ पौधे पाये जाते हैं, उन्हीं का अध्यन करना ही हमारा पर्यावरण कहलाता है, और इसके बाद हम बात कर लेते हैं, तो सभी सजीव जीव, जन्त, पज्षे वनस्पतियां पौधे आद ही होते हैं, सभी सभी के अंत्रगत सम्णित किया जाते हैं, और दूसरी और सभी को देखा यह जातों निर्जीव बस्त्विं, बेबस्त्विं, जो निर्जीव होती हैं, जैसे कि वायो जल, चटान, सोरी, प्रवरण जो बस्तूँआं हती हैं वे सभी निर्जी बस्तूँआं के अंतरगत आते हैं तो बात कर लेते हैं पर्यांवरण के आजयवि घटक के उधारन की जो परियावरान के आजयविग घटक के उधारन तो इस प्रकार परियावरान का अध्यन परियावरान के जयव तथा आजयव घटकों में अंतर संबंध का अध्यन ही परियावरान कहलता है मित्रों फिर से ध्यान देते हैं कि पर्यावरान का अध्यन किसे कहते हैं तो पर्यावरान के जैविक तथा आजैविक घटकों में अंतर संबंधों का अध्यन ही पर्यावरान का अध्यन कहलाता है अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा इसके आगे देखते हैं पर्यावरान से जो हमारी यूपीटेट सूपर्टेट में क्यूस्चन बनने वाले होते हैं उनकी बात कर लेते हैं तो पहले हम देख लेते हैं पर्यावरान को हमने उपर से देखकर आया कि परधन आवरान दो सब प्रश्न कई बार UPTET और सुपर TET में कई बार पूछे जाते हैं कि प्रथम परियावनल दिवस कब मनाया गा तो 1974, 1970 होर में मनाया गया था, उसके बाद बात कर लेते हैं, प्रथम अंतरराष्टी परियावनल समेलन में एक परियावनली संस्था, संगुत राष्ट परियाव और कारिकरम, अर्थाथ Union Nation Environment Project, संगुत राष्ट परियावनल कारिकरम, और यहां पर यहां बता दूरू मित्रों की जो संगुत राष्ट परियावनल कारिकरम, यह यह याँ एपी की स्थापना किया गया था, तो वह नइरोभी किन्या में किया गया था, और इसका मुख्या अब बात कर लेते हैं अगले परस्न की अगले परस्न में देख लेते हैं तो पर्थम पिर्थभी सम्मेलन की बात कर लेते हैं तो पर्थम पिर्थभी सम्मेलन की बात कर लेते हैं तो पर्थम पिर्थभी सम्मेलन की नाम से भी जाना जाता है जो की ब्राजीर में आयुजित क बनाया गया था तो यह सतत विकास या धार्मिक विकास को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया था उसके बाद बात कर लेते हैं हम पारिस्थ की अर्थात एकोलाजी की तो एकोलाजी की बात कर लेते हैं तो इकोलाजी कहते किसे हैं, तो मित्रों, इकोलाजी की बात कर लेते हैं हम, इकोलाजी की बात कर लेते हैं, तो इकोलाजी, इकोलाजी सब्द ग्रीक भासा का सब्द है, दोस्तों, कभी-कभी पुछ लिया जाता है डायरेक्टली, कि इकोलाजी किस भासा का सब्द है, तो यहां स्थान या निवास इस्थान का अध्यन करना इको लाजी पारिष्टतकी जिसको बलते हैं यह ग्रीक भासा का सब्द है और इसका जो अर्थ होता है वह जन्व इस्थान या नीवासıldı का अध्यन करना हीstrot कलता इसकी परभास भी थोला करने वाले विज्ञान को पारिस्थित्की कहते हैं तो मित्रो इसे हमें जानकरी प्राप्थ हो गई कि पारिस्थित्की किसे कहते हैं तो पारिस्थित्की जीव और वातावरण के मध्ध पारस्परिक संबंधों के अध्यन करने वाले विज्ञान को पारिस्थित्की कहते हैं अब हम थोड़ाइब God आगे देख लेते हैं उपर isपर देख लेते हैं तो सबneten की बाँ ऑद की जाए तो सब्ध सर्बिधम औरनस्ट हयेकल ने अत्हाराओ सपनफननतर में दिया था थोड़ा सा तो देखते हैं यहां पर पारिष्थ की तंत्र अभी हमने पढ़ा पारिष्थ की तंत्र अर्थात ecology system ecosystem तेक उसके बाद पारिष्थ की तंत्र में बात कर लेते हैं सबसे पहले परियावरान की तो सबसे पहले बात करते हैं परियावरण तो हमने बताए कि जैविक तथा आजैविक दो घंटकों से मिलकर बना है तो परियाविक चीव झेविक य्यंतू पसुपछी आद होते हैं बे सब जैविक घंटक के अंतर गतते हैं और आजेविक की बात कर लिये जाए तो वातावरान में जीतने भी निर्जीव बस्त्विय होती हैं घार मकान और नदी परवत जील आधी वे सभी आजेविक घटक के अंतर गाते हैं अब इसकी परिभासा थोड़ा सा देख लेते हैं परिभासा देख लेते हैं उसके बाद जीव और वातावरान के मद्ध और आस्परिक संबंध पाय जाता है इसी पारिश्थिक संबंध को ही पारिश्थिक तंत्र काते हैं। क्या बनता है तो यह बनता है कि पारिष्थितिक तंत्र सब्द कारशार प्रथम 1935 में एजी टंसले ने दिया था यह किस्टिन बनता है कि पारिष्थिक तंत्र सब्द जो है वह किसके द्वारा और कब दिया गया थो तो एजी टंसले द्वारा 1935 में दिया गया था और इसके बाद बात कर लेते हैं तो पारिस्थिक तंत्र का जनक पारिस्थिक तंत्र का जनक एजी टिंस ले उसके बाद हम अगले किस्टिन पर बढ़ते हैं अगले किस्टित पर बढ़ते हैं उसके बाद देखते हैं पारिस्थितिक तंत्र से संबंधित महत्पूर तत्थ कि पारिस्थिक तंत्र से हमारे एक्जामों में कौन-कौन से प्रशन बनाया जा सकते हैं और कैसे प्रशन बनाया जा सकते हैं तो मित्रो पहला देखते हैं कि सबसे बड़े पारिष्थिक तंत्र की बात कर लिया जाए तो क्या है समुद्र या महासागर सबसे बड़े पारिष्थिक तंत्र की बात हो रहे ही मित्रों ध्यान देजेगा या पिर्थवी पर या इस्थाई रूप से ऐसी कुछ बात नहीं की गई है या सबसे बड़ा पारिष्थिक तंत्र है सबसे बड़ा पारिष्थिक तंत्र समुद्र या महासागर है उसके बात सबसे इस्थाही पारिषितिक कि बात कर लि जाए तो समध्य महासागर ही है कि पिर्थवी पर पाये सबसे विचुड़ का लोन होते हैं अर इसथल पर तो झांड ब्हान Iraq लखिएगा कि सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र समुद्रया महासागर और पिर्थभी पर पाया जाने वाला सबसे इस्थाई पारिस्थितिक तंत्र समुद्रया महासागर ही है लेकिन अगर बात की जाए इस्थल खंड इस्थल खंड पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा पारिष्थिक तंत्र होता है, उसके बाद बाद कर लेते हैं, अगले किस्टों की तो सरवाधिक उत्पादकता वाला पारिष्थिक तंत्र वह क्या है विशुवत रेखी पारिस्थितिक तंत्र है जिसे भूमद रेखी पारिस्थितिक तंत्र या उसलकटिबंधी ये वर्षा बने चेत्र के नाम से भी जाना जाता है वित्रो हो श्त्र हो सब्सक्रा Lore अब ब बात होई सर्वाधिक उत्पादक्ता की त जो नियुन्तम उत्पादक्ता वाले होते हैं ध्रवी छेत्र होते हैं जैसे कि बात कर लिया जाए कि यह हमारी प्रिथरी है और यहां से मित्रो यह भाग और यह भाग दो छेत्र हैं इसे हम बोलते हैं क्या आर्कटिक छेत्र और इसको बोलते हैं अंटार्कटिक छेत्र तो जो ज्रुआये छेत्र होते हैं सभषिंद्पादखता होती है यहां पर तो उसी के बात के गई है कि सभस्रेखम उद्पादखता के बात की गया है तो क्या है ध्रुआ चेत्र और्कृरिक चेत्र और बात करने जाते सर्वाधिक जैव भार्या भीढ़ो Service वाला . सर्वाधिक जयवभार या वायोमास वाला पार्षित तंत्र तो वह उस्ले कटबंधी वर्षा छेत्र है जहां पर सर्वाधिक जयवभार या वायोमास वाला पार्षित तंत्र पाया जाता है उसके बाद बात कर लेते हैं कि न्यूनत्म जयवभार या भायो मास्वाला पार्थिक्तंत्र यहां पर हम धर्बाधिक सबसे अधिक पर बात कर लेते हैं अगले पर स्ब्सकेब होता है कि जो मानदार निर्वित हो जो प्रकृत दार नहीं बनाया गया हो मानुदारा बनाया गया हो यानि कि सबसे बड़ा कृतिम पार्शितिक तंत्र खेत का पार्शितिक तंत्र है और खेत का पार्शितिक तंत्र की बात की जाए तो उसमें धान का खेत धान का खेत शबसे अधिकő पाराशिति तंत्र वाला चेत्र माना जाता है और अगले कीस्चन पर पठती है तो पाराशित्ट का आतंकवाद अब मित्रों यह क्यूस्चन बार-बार पूछा जाता है कि स्वें कहा जाता है यूके लिप्टर्स को कहा जाता है यूके लिप्टर्स यहां एक आस्ट्रेलियाई बिच्छ है जो कि मोलता आस्ट्रेलिया में ही पाया जाता है यूके लिप्टर्स इसे पार्षित तंत्र का आतंकवादी कहा जाता है अगर बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्यूस्टिन की तो यहां पर देखा गया कि आतंक वाधीं किसी का वाधी है तो किसींका मिध्र भी कोई होगा तो बात किल को नiãoनेजने नेंगे कुषेग अंहाई निमिनि पॉप है और ने एव बढ़ने वुसते हैं तो देख लेते हैं बंगाल का सत्रू मिध्र भागर जाता है कि बंगाल का सत्रू किसे कह जाता है तो जलकुंभी को कह जाता है अब बात कर लेते हैं अगले टापिक की तो देख लेते हैं कि पारिस्थितिक तंत्र के प्रकार पारिस्थितिक तंत्र के प्रकार पारिस्थितिक तंत्र दो प्रकार के होते हैं नमबर एक प्राकृतिक पार निर्मार किया गया हो जो प्रकृति द्वारा बनाया गया हो जैसे तालाब जील जरने समुद्र नदियां आदि जो प्रकृति द्वारा ही बनाया गया हो जिसमें मानों का कोई हस्तच्छेप ना किया गया हो मानों द्वारा ना निर्मित किया गया हो उसे प्राकृतिक पार् तंतर काते हैं अगर बात कर लेते हैं आप प्राकृतिक पारिसिक तंतर जैसे तालाब जहीं नदी समुद्र आधि हो गए और कितिम की बात की जाए तो जैसे कि खेत हो गए एक्वेरियम हो गए अब सबसे पर्स्ट पर हम देख लेते हैं प्राकृतिक पार्षिक तंतर के बारे में तो आयसा पार्षिक तंतर जिसका निर्मार्य इस्टाः प्राकृतिक पार्षिक तंतर काते हैं माल किया गया होता हुए आय से पारिष्थर्थिक तंत्र को प्रया करते हैं अब ऊधारन की बात करड़े थोड़ा सा कि तो ऊधारन में देखते हैं आप प्राक्रतिक पारिस्थिक तंत्र में वनी पारिस्थिक तन्थ नदी tekrar जी शेव समुद्र अब होते हैं जहीर समूधर मरुस्थाल डेल्टा परवत की नीं किर सबफित करों यऊ इसलिए जिसका निर्ममानो दारा हुआ है या किया गया हो उसे कृतिम पार्षिक तंत्र काते हैं तो हम इसका भी उदारान देख लेते हैं कि मानोधारा कृतिम जैसे खेत का पार्षिक तंत्र हमने आपको ऊपर ही बताया कि खेत का पार्षिक तंत्र जो खेत का पार्षिक तंत्र होता है उसमें धान का खेत धान का खे बाग बबीचा, नाहर, कुओंग, इक्वेरियंयम पार्षिक तंत्र, आंत्रिवरे इच में कृइरिशी का पार्षिक तंत्र जो इत्यादी इस अभी घटक है जो इतने कृतिम और पार्षिक तंत्र है जो की मानो द्वारा निर्मित आएं इसलिए इन्हें किर्टिम पॉर।ktor कहा जाता। अब बात कर लेते हैं पारिसिःतिक तंत्र के घटक की तो किर्टिय पारिसिःतिक तंत्र के तीन घटक हैं। नबर एक जैविक घटक आजैविक घटक उर्जा घटक और जैविक आजैविक आपको माने बता ही दिया कि जैविक घटक और आजैविक घटक जैविक घटक वे सभी जीव जन्तु जो सजीव होते हैं वे सभी जैविक घटक के रूप में सम्रित होते हैं और आजैविक घट गर मकान इत्यादी परवत प्थार जो सभी निर्जी वस्तिय होती हैं वे आजयवी घटक के रूप में समलित होते हैं अब बात कर लेते हैं सबसे पाहले जैविक घटक की तो जैविक घटक में तीन सेरी होती है नंबर एक उत्पादक अब उत्पादक की बात कर लिया जाए तो जितने भी हरे पेल पौधे वनस्पतियां और सैवाल होते हैं अर्थात हम कहलें कि वे सभी उत्पादक वे सभी पौधे जीव जन्त वनस्पतियां जो अपने भोजन के लिए सएंग पर निर्भजाते हैं जो अपने भोजन के लिए किसी वर्गपर आश्यत नहीं होते हैं वे सभी उत्पादक की श्रणी में आते हैं और भकता के बात कर लिया तो जीव जन्त वो होते हैं जैसे कि जो भी जीव जन्त होते हैं किसी ना किसी के ऊपर निर्भर होता है तो अपने भोजन के लिए किसी दूसरे वर्ग पर निर्भर रहे उसे ऊपभगता करते हैं और अब घटक की बात कर लें तो जीवान और कवक कि अब घटक जो अब टर्जा एक प्रशन बहुत ही इंपराइटंट है मित्रों पूछा जाता है कि प्रक्रीती का मेहतर या प्रक्रीत गैसे का गता तो कवक सबसे पहले उसकी बाद बात कर लेते हैं कि उत्पादक की अभर जब हो गया अब बात कर लनते हैं उत्पादक वर्ग की अएसे सजीर झू अपना भोजन्षय्म बना लिए य honestory कि सी अन्य वर्ग पर निर्भरना रहे उसके उत्पादक lacking वर्ग कहा जाता है ठीक मित्रों और इसके बाद देख लेते हैं नंबर दो नंबर दो में उत्पादक वर्ग के अंत्रगत सभी हरे पेरपाउधे यह सहवालों को सम्रिद किया जाता है सभी प्रपाउधे अपना भोजन प्रकास से बनाते हैं आई प्रकास देख लेते हैं करकाष़र के कि लिए कितने टत्तो महतोपूर होते हैं। हमार की बात कर लिते हैं उनकी चाचा कर लेते हैं तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं है जो बह्त apart end होता है प्रकास ट्र segunda की किलिया के लिए अब पाद कर लेते हैं तो कलोरो फिल नित competitors रहां होती हैं ऑद्धों में भोजन बनता है अगवा पतियों में ही बनाया जाता है जैसे की जल इन्मात्रेट जाता हैं और पत्तियों द्रौकовор हैं जाता है और पत्तियों में ही भोजन बनाया जाता है जैसे कि सूर के प्रकास की बात कर लिया जाए तो सूर के प्रकास में सरवाधिक प्रशुर मात्रा में विटामिन डी पाई जाती है और कार्बन डाई आकसाइड की बात कर लिया तो कार्बन डाई आकसाइड सभी लोगों से ८ृण द्वारा प्तियों तक पहुंचता है उसके बाद करें कि भूजन न już निय Roceta हो दिखे पंदनी स्था करें है ? क्वार पूछा जाता है कि स न गए दौद की नहीं कडनी संदेने में के राकर स्था प्रकास regulation की सबसे तेज अपक्रिया लाल रंग के प्रकास में होती है। जैसे कि बात की जाएं कि प्रकास «ईस्षूर के प्रकास हुते हैं» उसमें सात रंग पाय जाते JOHN तो उसमें से जो लाल रंग का प्रकास होता है उसमें प्रकास तेज के तो मित्रों हमारा सेशन आज का यहीं तक रहा अगर आप सभी लोगों को यह वीडियो अच्छा लागे तो मित्रों चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें कमेंट करके जरूर बताएं मित्रों कि यह वीडियो आपको कैसा लगा और अच्छा लगा हो तो चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें नवस्कार मित्रों जय हिंद जय भारत